Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए UP radio operator, assistant operator और वर्क असिस्टेंट वर्कशॉप, इन सभी के लिए इंपॉर्टेंट टेस्ट लेकर के आया हूँ हिंदी का, क्योंकि तीनों ही एग्जाम में आपकी हिंदी पूछी जानी है। तो टाइम को ना वेस्ट करते हुए पहले क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं, लेकिन ध्यान दीजिएगा कि 100 लाइक का टारगेट है तो ज़रूर से कंप्लीट कर दीजिएगा, क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि जनवरी 2024 में आपकी एग्जाम डेट भी जो है वो कंफर्म कर दी गई है इस वजह से। तो पहला क्वेश्चन के जिन अवयवों का संबंध वाक्य से नहीं वक्ता के हर्ष शोक आदि भाव से होता है वे फिल इन the blanks होते हैं, वे कौन से अवयव होते हैं? तो अगर हम बात करें जिन अवयवों का संबंध वक्ता के हर्ष शोक आदि भावों से होता है उसको हम विस्मयादि बोधक अवयव बोलते हैं। पहला ही ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है, ये आपसे पूछा गया है। बेटी का बहुवचन बेटियां बनेगा, बिल्कुल ठीक है। श्रोता का श्रोता गण बनेगा, बिल्कुल ठीक है। वधु का बहुवचन वधुएं बनेगा, बिल्कुल ठीक है। डिबिया का बहुवचन डिबिये बनेगा, नहीं भैया ये गलत है। जो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि कन्नौजी हिंदी की किस उपभाषा की बोली है, ये आपसे पूछा गया है, कन्नौजी। तो दोस्तों अगर हम बात करें कन्नौजी की, तो कन्नौजी जो है वो एक पश्चिमी हिंदी की बोली है। पश्चिमी हिंदी के अंदर जो है वो पांच बोलियां आती हैं, खड़ी बोली, ब्रजभाषा, बुंदेली, कन्नौजी और हरियाणवी। और हरियाणवी को कहीं कहीं बांगरू भी कहते हैं, तो लिखा मिलेगा तो डरना नहीं। पुनर्जन्म का संधि विच्छेद क्या हो जाएगा, ये आपसे पूछा गया है। बढ़िया क्वेश्चंस, जल्दी से बताएं। दोस्तों अगर हम बात करें पुनर्जन्म की संधि विच्छेद की, तो हो जाएगा आपका पुनः प्लस जन्म, तो यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा आपका तीसरा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा दोस्तों? तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन के निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त स्वर है? जो संयुक्त स्वर है उसी का आपको चयन करना है, जल्दी से बताइए। तो संयुक्त स्वरों की संख्या चार होती है, ए आई ओ औ, तो एक ही ऑप्शंस में दिख रहा, चौथा ऑप्शंस, तो बस यही हो जाएगा। हरिपद कोमल कमल से जो सबको सुख देत, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? मैं तो पहचान गया, आप पहचान पाए कि नहीं पहचान पाए? देखो हरिपद कोमल कमल से, ये से दिख रहा, ये एक से जो है वो वाचक शब्द है। क्या है? वाचक शब्द। और इस वाचक शब्द से किस अल-, अलंकार की पहचान होगी? उपमा अलंकार की। तो बस पहला ऑप्शन करेक्ट। राम खाना खाएगा, इस वाक्य का कर्मवाच्य क्या होगा? जल्दी से बताइए। राम खाना खाएगा, इस वाक्य का कर्मवाच्य होगा राम से खाना खाया जाएगा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मेरा आज खाने का मन नहीं होती है, अशुद्ध अंश आपको बताना है कि कौन सा अशुद्ध यानी कि गलत है। पढ़ने से ही आपको पता चल गया होगा कि कौन सा अशुद्ध है। तो मेरा आज खाने का मन नहीं होता है, तो ये बस चौथे ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। होती है लिखा है गलत है। जिसे क्षमा ना किया जा सके वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा?
तो सही आंसर हो जाएगा आपका आक्षम्य, चौथा ऑप्शन करेक्ट। हाहाकार हुआ कृदन में कठिन वज्र होते थे चूर, इस पंक्ति में कौन सा रस है, जल्दी से बताएं। तो यहाँ पर आपका भयानक रस है, हाहाकार से समझ जाओगे कि भयानक रस है। अनुस्वर का चिन्ह कैसा होता है? अनुस्वर ये देखा, छोटे आ के ऊपर अंग की बिंदी लगा दो, तो देखो स्वर के ऊपर, क्योंकि छोटा आ स्वर है के ऊपर एक बिंदी, तो बस चौथा ऑप्शन से यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। स्त्री के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को आपको बताना है कि स्त्री के लिए पर्यायवाची शब्द क्या होगा। त्रिया होगा, वनिता होगा, नारी होगा। तो बस पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यभिचारी भाव को संचारी भाव कहने का कारण क्या है? क्योंकि ये सभी रसों में संचरण करते हैं, इस वजह से पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। रसखान रहीम, देव रत्नाकर आदि कवि मुख्यतः किस बोली में रचना करते थे? बढ़िया क्वेश्चन, हिंदी साहित्य का क्वेश्चन है। तो ये ब्रज भाषा में रचना करते थे, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। पक्षी दाना चुग रहा है, रेखांकित पंक्ति का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है कौन सा नहीं है, यानी कि पक्षी का पर्यायवाची शब्द कौन सा नहीं है। तो सही आंसर होएगा पंकज। पंकज जो है ये कमल का पर्यायवाची शब्द है। किसका? कमल का। निम्नलिखित में से कौन सा उपमा अलंकार का एक तत्व नहीं है? उपमा अलंकार में आपको देखो उपमा मिलेगा, उपमान मिलेगा, वाचक शब्द मिलेंगे, साधारण धर्म मिलेगा, यानी कि ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, विशेष धर्म नहीं होता है, बस यही उसका एक तत्व नहीं है। चौथा ऑप्शन करेक्ट। चंद्रगुप्त नाटक के रचयिता कौन है, ये आपसे पूछा गया है। तो चंद्रगुप्त नाटक के अगर हम रचयिता की बात करें तो कौन है? जयशंकर प्रसाद, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। जिनका संबंध अध्यात्म से हो, वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा, उसको हम क्या बोलेंगे? तो उसको बोलेंगे हम आध्यात्मिक, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हस्तलिखित का सही समासिक विग्रह निम्नलिखित में से कौन सा है? हस्तलिखित, तो हस्तलिखित का सही समासिक विग्रह क्या है? हाथ से लिखित, है ना। तो बस दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। गौरव का लाघव से वही संबंध है जो नकल का फिल इन the blank से है। तो गौरव का विलोम शब्द लाघव होता है, उसी प्रकार से नकल का विलोम शब्द मूल होगा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा देशज शब्द नहीं है? तो अगर हम बात करें गमला की, तो ये एक जापानी भाषा का शब्द है, तो बस दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। जापानी भाषा का नहीं है, रिक्शा जापानी भाषा का है, गमला पुर्तगाली भाषा का शब्द है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, बी उपसर्ग से बना शब्द निम्नलिखित में से कौन सा है जिसमें बी उपसर्ग है? उपसर्ग किसी भी शब्द के आगे लगाए जाते हैं। विमुख में देखो वी उपसर्ग है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट, इस पंक्ति के दोनों चरणों में कुल मिलाकर कितनी मात्राएं हैं? अरे बाप रे, यानी कि आपको मात्राएं गिनना है, कोई बात नहीं। देखो दो मात्रा, एक मात्रा, फिर दो मात्रा, फिर एक मात्रा। देखो बड़ी एक ही मात्रा है तो दो मात्राएं। उसके बाद यहाँ पर देखो छोटे बड़े की मात्रा है तो दो मात्राएं, फिर यहाँ पर एक मात्रा, फिर यहाँ पर दो मात्राएं, यहाँ पर दो मात्रा, फिर यहाँ एक मात्रा, फिर एक, फिर दो, फिर दो, फिर दो और फिर एक। अब गिन लो यहाँ पर, अब टोटल आप गिन लो, देख लो दो और एक तीन, तीन दो पाँच और एक छः, छः दो आठ दो दस, दस और एक ग्यारह और दो तेरह और दो पंद्रह और एक सोलह, सोलह और एक सत्रह, सत्रह और दो उन्नीस, उन्नीस और दो इक्कीस, इक्कीस और दो तेईस और एक चौबीस, यानी कि टोटल चौबीस मात्राएं हैं। देख लेना आप गिन करके। तो पहला ऑप्शन करेक्ट। हिंदी में शब्दों के बाद जोड़ने वाले अंशों को, यानी कि जो शब्दों के बाद जोड़ते हैं तो उनको क्या कहते हैं, जल्दी से बताइए। शब्दों के बाद, तो यहाँ पर उनको हम परसर्ग कहेंगे। परसर्ग जो कि विभक्ति चिन्ह होते हैं। जैसे राम ने रावण को बाण से मारा, तो राम ने, ने परसर्ग हो गया, रावण को, को परसर्ग हो गया। तो शब्दों के जो बाद जोड़ते हैं उनको परसर्ग कहते हैं। क्रोध रूपी अग्नि, जिसका समास, समास होगा क्रोधाग्नि, ये कौन सा समास है? अब देखो क्रोध रूपी, ये रूपी शब्द है, यहाँ से आप पहचान जाओगे। रूपी का मतलब क्या हो जाएगा? क्रोध रूपी, यानी कि क्रोध के समान अग्नि, जो कि है क्रोधाग्नि। और जब के समान है जो कि हिंदी निकलती है तो वहां पर कौन सा समास होता है? कर्मधारय समास। तो इसलिए पहला ऑप्शन करेक्ट। कौन सा जोड़ा समरूपी भिन्नार्थक है, जल्दी से बताइए। यानी कि जो बोलने में तो एक जैसे हैं लेकिन उनके अर्थ अलग अलग हैं। जैसे देखो अवधि और अवधि, ये समरूपी भिन्नार्थक हैं, पहला ऑप्शन करेक्ट। गोधूम का आपको बताना है कि गोधूम कैसा शब्द है, तो एक तत्सम शब्द है गोधूम, है ना, इसका तद्भव होगा गेहूं। किस छंद के प्रथम दो चरणों, दो चरण दोहा छंद के और शेष चार चरण रोला छंद के होते हैं, किस छंद के? तो ये कुंडलिया छंद में होता है, पहला ऑप्शन करेक्ट। वाक में त्रुटिपूर्ण वाक आपको चयन करना है, एक वाक को चार भागों में व्यक्त कर दिया, जिस पार्ट में गलती है उसी का आपको चयन करना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, वीर सैनिक कहते हैं कि हम विद्रोही शत्रु का नाश करेंगे, तो आपको बताना है कि इसके किस पार्ट में गलती है। तो वो वीर सैनिक कहते हैं कि हम शत्रु का नाश करेंगे, क्योंकि शत्रु पहले से ही विद्रोही, विद्रोही होता है, तो बस दूसरे पार्ट में गलती है। विद्रोही अगर आप लिखेंगे भी नहीं तो भी चल जाएगा, जो कि उसमें लिखा हुआ है, इसलिए गलती है। कि निम्नलिखित में से कौन सा पूर्ण वर्तमान काल को स्पष्ट कीजिए। पूर्ण वर्तमान काल का उदाहरण आपको बताना है। अब हमारे यहाँ पढ़न, पढ़ने का समय हो गया है, तो यही आपका पूर्ण वर्तमान काल का उदाहरण है, पहला ऑप्शन करेक्ट। तद्भव तत्सम का आपको सही युग्म बताना है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन।
अक्षवाट का अखाड़ा दे रहा है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। मुहावरे और लोकोक्ति का प्रयोग आपको बताना है क्यों किया जाता है। भाषविक अभिव्यक्ति को प्रभावी बनाने के लिए किया जाता है मुहावरे और लोकोक्ति का प्रयोग। चतुर विद्यार्थी से प्रश्न पूछो तो वाक्य में विशेषण शब्द आपको बताना है। विशेषण जो शब्दों की विशेषता या संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, तो चतुर शब्द जो हो जाएगा वो एक विशेषण शब्द हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। और लास्ट क्वेश्चन के निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द है, जो तत्सम शब्द है उसी का आपको चयन करना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपकी आगामी परीक्षा UP radio operator, assistant operator और असिस्टेंट वर्कशॉप के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।